जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh foji. दोस्तों, crpf paramedical staff से जिन जवानों ने फॉर्म अप्लाई किया था, फिजिकल कंप्लीट हो गया है उनका, अब रिटन टेस्ट बाकी है। तो मैंने पैरामेडिकल स्टाफ के संबंध में बहुत से वीडियो बना रखे हैं जो आप लोग लगातार देख रहे हैं। शायद इस वीडियो में कुछ लोग नए आए हों तो नहीं देखे होंगे, तो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे। लगभग मैंने सभी जो एक डाउट्स होते हैं जवानों के वो मैंने क्लियर कर दिए। लेकिन एक ये जो joining kit के संबंध में बहुत से कमेंट आ रहे हैं कि सर crpf के अंदर जो जवान भर्ती होता है उसको जो ज्वाइनिंग टाइम पे किट मिलता है, तो क्या paramedical staff ke jawano को किट मिलता है कि नहीं मिलता है? अगर किट मिलता है तो कौन-कौन सा सामान उसमें मिलता है? क्या जीडी के जवानों को जो सामान मिलता है वही paramedical staff ke jawano को सामान मिलता है? तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिलेगी कि paramedical staff ke jawano को किट के अंदर क्या सामान मिलता है, क्या सामान नहीं मिलता है, और मिलता है क्या joining kit या नहीं मिलता है। तो आप वीडियो पूरा देखना। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को subscribe कर लें, वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर लें और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर ज़रूर कर लें ताकि मैं भविष्य में कोई भी वीडियो पोस्ट करूं वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपका ये डाउट क्लियर कर दूं कि joining kit मिलता है कि नहीं मिलता। तो हम बात करें कि आप फोर्स के अंदर किसी भी फोर्स के मेंबर आप बनते हैं, चाहे आप ट्रेड्समैन से भर्ती हो रहे हैं, चाहे आप कांस्टेबल रैंक में जीडी से भर्ती हो रहे हैं, चाहे आप सब इंस्पेक्टर से भर्ती हो रहे हैं, यानी कि आप किसी भी रैंक पे किसी भी ट्रेड से जब भर्ती होते हैं तो जो फोर्स का जो किट होता है आपको इशू होता है, लेकिन वो आपकी ट्रेड, आपकी रैंक, उसके हिसाब से कुछ सामान आपका कम हो जाता है, किसी में कुछ सामान ज़्यादा हो जाता है। वो डिपेंड करता है कि आप किस रैंक पे भर्ती हो रहे हैं और किस ट्रेड से भर्ती हो रहे हैं। मान लो एक जवान सब इंस्पेक्टर से भर्ती हो रहा है और एक जवान ट्रेडमैन से भर्ती हो रहा है, तो सब इंस्पेक्टर का जैसे रेड कलर का बेल्ट है तो वो कांस्टेबल जीडी के जवान को या ट्रेडमैन का जवान उसको ब्लैक कलर का मिल जाएगा। यानी कि जो कैप होती है उसे सब इंस्पेक्टर से ऊपर के जो अधिकारी होते हैं उनकी अलग कैप होती है, जीडी के जवान हो गए, ट्रेड्समैन हो गए, उनकी अलग होती है। लेकिन सामान सबको मिलता है, लेकिन बस वो थोड़ा डिफरेंट टाइप हो जाता है। जिस जवान के लिए जो सामान बना है, जिस रैंक के लिए, उसको वही सामान मिलता है। अब बात आती है कि joining kit के अंदर क्या-क्या सामान मिलता है। तो आपको सबसे पहले तो आप चाहे ट्रेड्समैन से भर्ती हैं, चाहे आप जीडी से भर्ती हैं, चाहे कांस्टेबल अगर आप रैंक पे हैं, तो इसके संबंध में मैंने joining time kit के संबंध में फुल वीडियो बना रखा है, जिसके अंदर एक एक आइटम जो मुझे बॉक्स मिला था उसको मैंने अनबॉक्सिंग करके बनाया हुआ वीडियो है। डिस्क्रिप्शन उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। अब बात करें कि कुछ जवान बोलते हैं कि सर क्या जो उसके अंदर किट के अंदर हमें जो कैप मिलेगी, क्या किट के अंदर मुझे कंबाइंड ड्रेस मिलेगी, क्या, क्या किट के अंदर मुझे खाकी ड्रेस मिलेगी? आपको मिलेगी, लेकिन अगर मान लो आपको नहीं भी मिलती है और अगर आपको मिलती भी है तो आपको एक मैं बात क्लियर कर दूं, क्योंकि अभी आप फोर्स ज्वाइन नहीं किए हैं, जब आप फोर्स ज्वाइन कर लेंगे तो आपको इस बात का पता चल जाएगा। जो जवान को crpf हो चाहे बीएसएफ हो, किट मिलता है। किट के अंदर जो वर्दी मिलती है, जो शूज़ मिलते हैं, जो कैप मिलती है, 99.99% जवान उन ड्रेसेस को, उन किट को यूज़ बहुत ही कम करते हैं। एक छोड़कर बेसिक ट्रेनिंग के अंदर, ट्रेनिंग के अंदर जवान उसको यूज़ कर लेते हैं। जैसे आप एक ट्रेंड सोल्जर बन जाते हैं, आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है, उस किट की ड्रेसेस को कोई यूज नहीं करता। फर्स्ट टाइम तो ये, क्योंकि वो तो ना तो आपके नाप साइज़ की मिलती है और ना ही एक प्रकार से आपको फिट बैठती है। तो आपको ये जो एक छवि बनती है कि भाई मैं एक जवान हूँ, तो आपको खुद को ये फील होगा कि ये जो वर्दी है ये अच्छी नहीं है, क्योंकि आपको खुद महसूस ये होगा कि मुझे एक अच्छी वर्दी सिलवानी चाहिए। दूसरी बात यह है कि अगर आपको joining kit में सामान नहीं मिलता है तो आपको हर सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स जितनी भी हैं इनके अंदर आपको एक साल का दस हज़ार रुपये मिलता है सिर्फ ड्रेसेस के लिए, और जो आपको हर साल मिलता है, यानी कि जो आपकी जुलाई मंथ की पे आती है, जुलाई मंथ की पे के अंदर आपको ड्रेसेस के रूप में दस हज़ार रुपये मिलते हैं, जिसको आप यूज़ भी नहीं कर सकते। कि दस हज़ार रुपये आप पूरा, अगर आप हर साल, ये तो है नहीं कि आप हर साल वर्दी सिलवा लेंगे, क्योंकि आप पैरामेडिकल स्टाफ से भर्ती हो, आप कॉमन ड्रेस ही आप यूज़ करते हैं मान लो, तो आपको तो कभी हफ्ते में एक दिन पहननी पड़ रही है, कभी महीने में एक दिन पहननी पड़ेगी, तो आपकी दो तीन साल तक ड्रेस सिलवाने की ज़रूरत नहीं, आपकी वही ड्रेस नई की नहीं रखी रहेगी। तो आपको जो दस हज़ार रुपये मिलता है वो बहुत होता है। तो आप ही का ये जो डाउट है कि मुझे कैप मिलेगी नहीं मिलेगी, आपको मिलती है तो ठीक है, नहीं भी मिलती है तो आपको भारत सरकार दस हज़ार रुपये आपको दे रही है। तो आपको सामान मिले चाहे ना मिले, यानी कि चाहे आपको बेल्ट मिल रही है, कैप मिल रही है, ड्रेस मिल रही है, नहीं मिल रही है, किट के अंदर जो मिल गया ठीक है, नहीं मिलता है तो आपको दस हज़ार रुपये जो मिलते हैं वो दस हज़ार के अंदर आप अपने मनपसंद की, अपने साइज़ की, अपने अच्छे कपड़े की, जैसे जिस कंपनी का, जिस ब्रांड का आपको कपड़ा पसंद है उसके ड्रेस सिलवा के आप पहन सकते हैं। तो आपको किट से कोई इतना टेंशन नहीं है, किट में मिला तो नहीं मिला, अगर मिलेगा नहीं मिलेगा, ड्रेस मिलेगी, कैप मिलेगी, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको दस हज़ार रुपये जरूर मिलेगा। एक हर जुलाई की पेमेंट के अंदर आपको दस हज़ार रुपये मिलता है ड्रेस के रूप में, जिसको आप अपनी मर्ज़ी से खर्च कर सकते हैं। आपके ऊपर किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं होता कि आपको उसको खर्च ही करना। अगर आपके पास अवेलेबल रहती है ड्रेसेज वगैरह तो कोई ज़रूरी नहीं आप उस पैसे को अपने पर्सनल यूज़ में खर्च कर सकते हैं। अगर आपको ड्रेसेज सिलवानी है तो उस दस हज़ार रुपये से आप अपनी ड्रेसेज सिलवा सकते हैं। तो joining kit के संबंध में आपका डाउट जहाँ तक है क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी आपको किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके आप बता सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद।